नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नए बजट में गरीबों के लिए कुछ भी नहीं, Hemant Soren. मुख्यमंत्री Hemant Soren ने केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा सोमवार को संसद में पेश बजट को निराश करने वाला बजट करार देते हुए कहा कि इस बजट से स्पष्ट हो गया है कि अब नौकरी पेशा वालों की खैर नहीं है। सोरेन दो दिवसीय दौरे पर दुमका पहुंचे। बता दें, इसी क्रम में दुमका एयरपोर्ट पर ही उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। उस दौरान मुख्यमंत्री ने केंद्रीय बजट पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि केंद्र सरकार द्वारा संसद में जो केंद्रीय बजट पेश किया गया है उसमें गरीबों की चिंता नहीं की गई है। बजट में गरीबों की योजना यथा मनरेगा सहित अन्य योजनाओं में कोई बदलाव नहीं किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी रांची समेत राज्य के विभिन्न हिस्सों में शीतलहर का असर देखा जा रहा है और तेज धूप के बावजूद भी सिहरन बढ़ गई है। बता दें, मौसम विभाग की ओर से राज्य के 24 में से 17 जिलों में अगले 24 घंटे के दौरान शीतलहर की चेतावनी जारी करते हुए लोगों से सतर्कता बरतने की अपील की गई है। रांची के अलावा पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, गुमला, रामगढ़, बोकारो, हजारीबाग, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम और सिमडेगा जिले में भी कहीं कहीं शीतलहर चलने की संभावना जताई गई है। वित्त मंत्री ने पेश किया बजट, झारखंड के आदिवासी इलाकों में खुलेंगे एकलव्य मॉडल स्कूल। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने सोमवार को आम बजट पेश करते हुए कहा कि आदिवासी इलाकों में 750 एकलव्य मॉडल स्कूल खोले जाएंगे। बजट में शिक्षा पर जोर दिया गया है। इसके तहत झारखंड समेत अन्य राज्यों के आदिवासी इलाकों में 750 एकलव्य मॉडल विद्यालय खोले जाएंगे। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि आदिवासी इलाकों में 750 एकलव्य मॉडल विद्यालय खोले जाएंगे। देश में एनजीओ के साथ मिलकर सैनिक स्कूलों की संख्या बढ़ाई जाएगी। बता दें, देश भर में 100 से ज़्यादा सैनिक स्कूल खोले जाएंगे। झारखंड के पलामू में रोजगार कैंप। झारखंड के युवाओं को रोजगार से जोड़ने की दिशा में लगातार प्रयास किया जा रहा है। बता दें, इसी क्रम में पलामू जिले में रोजगार कैंप का आयोजन किया जा रहा है। बता दें, पलामू में 4 फरवरी को इसका आयोजन किया जाएगा। रोजगार मेले के जरिए करीब 300 बेरोजगार युवाओं को रोजगार से जोड़ने की कोशिश है। जानकारी के अनुसार सुबह 11 बजे से शाम 4 बजे तक इस रोजगार कैंप में युवा रोजगार को लेकर अवसर प्राप्त कर सकते हैं। बता दें, पलामू के नियोजन कार्यालय में ही इस रोजगार कैंप का आयोजन किया जाएगा। इसमें इलेक्ट्रीशियन, सेल्स एसोसिएट और मशीन ऑपरेटर के पद पर नियुक्ति की जाएगी। यह प्राइवेट नौकरी होगी और इसमें 18 से 30 वर्ष के बेरोजगार युवा शामिल हो सकेंगे। जगरनाथ महतो से मिथिलेश ठाकुर ने की मुलाकात। झारखंड सरकार के पेयजल मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने सोमवार को चेन्नई के एमजीएम अस्पताल में लंबे समय से बीमार चल रहे शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से मुलाकात की। इस दौरान जगरनाथ महतो ने अपने सेहत में निरंतर सुधार होने की जानकारी दी। पेयजल मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने ट्वीट पर लिखे अपने संदेश में कहा, आज एमजीएम हॉस्पिटल चेन्नई में माननीय मंत्री जगरनाथ महतो जी से मिलकर उनका कुशल क्षेम जाना। श्री महतो के स्वास्थ्य में तीव्र गति से सुधार हो रहा है और वे जल्द स्वस्थ होकर हमारे बीच होंगे।
झारखंड छत्तीसगढ़ में जाली नोट का धंधा। झारखंड में जाली नोट छापकर छत्तीसगढ़ में सप्लाई किया जा रहा है। बता दें, झारखंड के सिमडेगा जिला के पुलिस ने जाली नोट छापने वाले अंतर्राज्यीय गिरोह का पर्दाफाश करते हुए भारी मात्रा में जाली नोट और नोटों को छापने की मशीन सहित चार लोगों को गिरफ्तार किया है। झारखंड की अदालतों में आज से आमने सामने सुनवाई। झारखंड की सभी अदालतों में 2 फरवरी से फिजिकल कोर्ट शुरू हो जाएगा। बता दें, हाई कोर्ट की ओर से इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी गई है। कोरोना वायरस को लेकर जारी गाइडलाइन के तहत फिजिकल कोर्ट में सुनवाई होगी। बता दें कि कोरोना वायरस संक्रमण के कारण फिजिकल कोर्ट को बंद कर दिया गया था, ऑनलाइन ही सुनवाई हो रही थी। वहीं राज्य में कोरोना वायरस के मामले कम होने के बाद एडवोकेट संघ फिजिकल कोर्ट शुरू करने की मांग कर रहा था। हाई कोर्ट की ओर से जारी अधिसूचना के अनुसार फिजिकल कोर्ट में फेस मास्क का प्रयोग, शारीरिक दूरी का पालन, सैनिटाइजेशन का पालन किया जाना आवश्यक है। राज्य के एक केंद्रों पर इकहत्तर सौ अंठावन लोगों को दिया गया टीका। राज्य में सोमवार को पहली बार पूर्ण स्वदेशी कोवैक्सीन के टीकाकरण की शुरुआत की गई। बता दें, धनबाद के छह केंद्र पर जहां कोविशील्ड से टीका किया गया, वहीं एक केंद्र पर 20 लोगों को कोवैक्सीन टीका दिया गया। किसी में कोई साइड इफेक्ट नहीं देखा गया। राज्य में सोमवार को कुल एक केंद्रों पर टीकाकरण किया गया, जहां कुल इकहत्तर सौ अंठावन लोगों को टीका लगाया गया। हालांकि सोमवार को पंद्रह हजार सात सौ इकसठ लोगों को टीका दिया जाना था, लेकिन 45 प्रतिशत लोगों को ही टीका दिया जा सका। तीन फरवरी को होगी कैबिनेट की बैठक। झारखंड सरकार के कैबिनेट की बैठक तीन फरवरी को होगी। बता दें, इसके लिए कैबिनेट के संयुक्त सचिव राजीव रंजन ने अधिसूचना जारी कर दी है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक शाम चार बजे प्रोजेक्ट भवन में आयोजित होगी। इसमें अनलॉक में कई रियायतें देने से लेकर आगामी बजट सत्र के आयोजन पर भी मुहर लगा सकती है। इसके अलावा अन्य विभागों में कई प्रस्तावों पर भी सहमति बनेगी। मंत्री रामेश्वर के समर्थन में आदिवासी संगठनों ने निकाला जुलूस। मंत्री रामेश्वर उरांव के बयान के समर्थन में सोमवार को आदिवासी संगठनों ने समर्थन जुलूस निकाला। बता दें, इस दौरान केंद्रीय सरना समिति के अध्यक्ष अजय तिर्की के नेतृत्व में रांची विश्वविद्यालय से एल्बर्ट एका चौक तक जुलूस निकाला गया। अजय ने कहा कि रामेश्वर उरांव के बयान से वैसे लोग रोष व्यक्त कर रहे हैं और माफी मांगने के लिए विवश कर रहे हैं, जिन्होंने पांचवी अनुसूची क्षेत्र में आदिवासी की भूमि को छल कपट और डरा धमकाकर छीन ली है।